नमस्कार दोस्तों मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल एगल डेक में दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको Amazon Great Indian Sale और Flipkart का Dead Bulbler Sale Day के बारे में अच्छे से समझाओंगा और कुछ Product Suggestion भी दे दूँगा ताकि आपके लिए आसानी हो जाएं उन सब सेल पे जाना और अपने मन पसंद का चीज़े खरीदना देखो इन दोनों में से सबसे बड़ा सेल है Amazon का Great Indian Sale और ये सेल आप तक पहुँचा रहा है HDFC Bank और Amazon Pay India एक normal user के लिए 4 दिन का मौका होगा इन सेल पे जाना और चीज़े खरीदना और आप अगर एक prime user हो तो आपको मौका मिलेगा 4 दिन 12 घंटे का यानि कि दोस्तों एक prime user के लिए सेल चालो होगा 19 January दोपर को 12 बज़े से और एक normal user के लिए सेल चालो होगा 20 January रात को 12 बज़े से और दोनों के लिए सेल चलेंगे 23 January तक आपके पास अगर एक HDFC bank का debit card या फिर credit card होगा तो उसके लिए आपको 10% का instant discount मिलेगा कोई भी product खरीदने के लिए और maximum एक card से आपको 3000 रुपे का ही discount मिल सकता है लेकिन आप अगर ये 10% का offer लेना चाहते हो तो minimum आपको 3000 रुपे का swapping करना ही पड़ेगा और 10 करोड से भी ज्यादा products के उपर आपको no cost EMI भी मिल जाएगा आप अगर इन sale पे जाके fashion character के कुछ खरीदना चाहते हो तो उसके उपर आपको 80% का चूट मिलेगा आपके पास बहुत सरे option होगे बहुत सरे brand से आपको choices मिलेगे आप अपने 1% के कपरे खरीदो अगर फिर power bank खरीदना चाहते हो तो आप खरीज सकते हो Amazon से जाके आपको 60% का discount मिल जाएगा देखो 60% या फिर 80% यह जो बोलते है न यह असले में उत्रा नहीं होता आपको maximum 10-12% का discount मिलता है मैं आपको एक example देखे कहता हूँ यह लोग बोल रहे हैं कि आपको up to 60% का discount मिलेगा यानि कि अगर एक laptop का कीमत है 30,000 रुपे अगर 60% off आपको मिलने थी तो वो laptop आपको मिलने चाहिए 12,000 रुपे में लेकिन उतना discount आपको कभी भी नहीं मिलता आपको उस laptop के उपर जाले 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 लादा 5000 या फिर 6000 रुपे का ही discount मिलेगा तो आप लोग एक चीज देख हमेशा किसी भी offer को apply करने से पहले वह आपको 60% off लिखा रहा है या फिर exact 60% off लिखा रहा है अगर आप लिखा रहा है तो समझ जाना कि आपको चितना बता जा रहा है उतना नहीं मिलेगा दोस्तों online sale जब भी आता है तो आप लोग कोशिस करते हो कि जो नए smartphone आया है वो में इतने ज़्यादा smartphone customer हो गए हैं सबको एक एक नया नया smartphone चाहिए और इसलिए साइध आपको हरे company से एक मैने पे दो थिन smartphone brand launch होता हुआ दिख जाता है अगर आपको अब एक smartphone लेना है तो मैं आपको कुछ suggest कर देता हूँ low budget पे आपको budget है 6000 रुपे तक तो आप Redmi 6A phone को द no cost EMI का भी option है आप अगर चाहते हो तो no cost EMI offered भी इस phone के अंदर avail कर सकते हो आपका budget अगर 8000 रुपे का है तो आप Redmi Y2 phone को देख सकते हो इसका launch price था 11,000 रुपे 3GB, 32GB variant का बात कर रहा हूँ मैं इसका खासी है ते कि आपको 15MP का EI selfie camera मिल जाता है तो आप अगर अभी इस sale के दौरान Redmi Y2 phone को खड़ीद हो गई तो बस आपको ये 8000 रुपे में मिल जाएगा तो low budget के अंदर ये 2 phone में आपको recommend करना चाहूँगा एक Redmi 6 है और एक हो गया Redmi Y2 अगर मैं mid range phones की बात करूँ अगर आपका budget 10,000 से उपर का है तो आप Realme U1 phone को एक बार देख सकते हो 3GB, 32GB वाल जाता है और 25MP का front camera देख जाता है तो अगर आप Realme का U1 phone खड़ीते हो 11,000 रुपे में तो आप बहुत फायदे में रहोगे अगर आप Realme brand को उतना पसंद नहीं करते है आपको Redmi का phone चाहिए और आप mid range में धून रहे थे तो आप Redmi 6 Pro को एक बार देख सकते हो Redmi 6 Pro का launch price था सार 13,000 रुपए लेकिन अभी आपको sale के दोरान ये phone मिल जाएगा बस 11,999 रुपए में इसका खासियत है कि आपको इसमे 4000 इमेज का battery देखनी हो मिल जाता है और notch display भी आपको इसमें मिल जाएगा उस तो आप अगर अपने budget को और थोरा सा खीच सकते हो 16,000 रुपए तक तो Vivo V9 Pro में आपको 6GB RAM मिल जाता है और इसमें आपको Snapdragon का 660 processor भी दिख जाता है और 16MP का selfie camera भी है देखो Vivo V9 Pro जब launch हो आता ना तो इसका कीमत था 20,000 रुपए रेकिन अभी आपको ये 16,000 रुपए में मिल रहे है तो थोरा सा budget को और अगर खीच सकते हो तो 16,000 रुपए में V Vivo V9 Pro का खरीच सकते हो अब बहुत फाइदे में होगे Vivo V9 Pro का design भी कापी अच्छा है एक मेरा दोस्त यूज करता है Vivo और OPPO का camera खासकर बहुत अच्छा होता है दोस्तो प्रीमियम सेगमेंट पे मैं आपको दो phones को recommend करूँगा लेने के लिए अगर आपका budget 40,000 या फीड उससे उपर का है आप ले सकते हैं OnePlus 60 phone जो कि अभी smartphone industry में सबसे fastest smartphone है इसमें आपको in display fingerprint देखने को मिल जाता है उसके बाद waterdrop launch देखने को मिल जाता है OnePlus 60 आपको 6GB और 128GB का variant 37,999 रुपीस में मिल जाएगा एक और phone जो मैं आपको recommend करूँगा Samsung Galaxy Note 8 जिसका launch price सा सारे 44,000 रुपै आप अगर 6GB variant को खरीद होगे तो आपको यह 40,000 रुपीस में मिल जाएगा विधे S Pen तो आप अगर Samsung का fan हो आपको Samsung का flexible level phone चाहिए और budget app का 40,000 रुपै तो आप आग बंद करके Note 8 को खरी सकती हो आप 5,000 होगे दोस्तों यह तो होगे Amazon का Great Indian Sale अभी में आपको Flipkart का Republic Day Sale के ब आपको 8 बजे से, यानि कि चार गंडे पहले से उनको यह sale का access मिल जाएगा, इस sale का कुछ main highlights के बारे में बात कर लेते हैं, आपके पास अगर SBI का credit card है, तो आपको 10% का हिस्तान discount मिलेगा किसी भी product पे, लेकिन आप अगर इस offer को apply करना चाहते हो, तो minimum आपको 4,999 रुपीस का shopping करना ही बढ़ेगा, और आपको एक card से 1750 रुपे तक कही maximum discount मिल सकता है, अगर आपके पास एक बजाज का EMI card है, तो इसको यूज करके आप no cost EMI option भी able कर सकते हो, कुछ-कुछ products पे, और एक special feature, trip card आपको देता है, आप debit card EMI offer को भी apply कर सकता है, अगर आपके पास एक eligible debit card है, तो आपका debit card EMI के लिए eligible है कि नहीं, उसे आप check कर सकते हो, आपको बस DC EMI message को लिख के भेज देने है, 57575 नंबर पे, तो आपको पता लग जाएगा कि आपका debit card जो है, UMI के लिए eligible है कि नहीं, दोस्तो flip card app में जाके आप अगर इस sale के अंदर इंटर करोगी ना, तो आ जैसे price crash deals, जहाँ पे दोस्तों आप अगर clothing, beauty, home range और भी जादा categories के product खरीदना चाहते हो, तो हर 8 गंटे पे आपको नए नए यहाँ पर deals मिल जाएंगे, बहुत एकम दाम पे आपको इन सब categories के product आपको दिख जाएंगे, वहाँ पर price crash deals section पे जाओगे, तो हर 8 गंटे में आपको नए ने पोड़क्ट्स आपको दिखने को मिलेगा, आपको अगर clothing, beauty, home range और भी ज्यादा categories के product चाहिए, तो आप price crash deals पे जाके चेक कर जाकते हो, आपको अपने मन पसंद का product आपको दिखने को मिल जाएगा, एक और section हो दोस्तों, blockbuster deals, blockbuster deals के section पे जाओगे, तो आपको यहाँ पर mobile, tv, laptop बगड़े चीज़े, fashion categories पे कुछ चीज़े आपको दिख जाएगा, आप अपने हिसाब से उसे खड़ी सकती हो, दोस्तों, नीचे में एक section आपको दिख जाएगा, इंडिया स्टोर के नाम से, इंडिया स्टोर में जाओगे, तो आपको made in India product, best of Indian customer के लिए उधर दिख जाएगा, बहुत सारे customer को handicraft चीज़े पसंदे, जैसे कुर्ताज हो गया, पैजामाज हो गया, तो अगर आपको भी यह सब चीज़े चाहिए, जो कि इंडिया में बना हो, और इंडिया स्टोर के लिए special हो, तो आप इंडिया स्टोर के एक पर section को check कर स सबसे पहले low budget की बात कर लेते हैं, realme C1, जब यह realme C1 launch हुआ था तब इसका price था 9000 रुपे, लेकिन अभी आपको यह 7000 रुपे में मिल जाएगा, इस phone के अंदर 2GB RAM और 16GB ROM है, और दोस्तों यह 6.2 inch HD Plus display भी आपको इंस के अंदर दिखने को मिल जाएगा, और सबसे जाएंज में एक phone मैं आपको recommend करना चाहूंगा, Redmi Note 5 Pro, जो की बहुत ज्यादा विका था, जब यह पहली बार launch हुआ था, 2018 February के मन्त पे, Redmi Note 5 Pro इंडिया में बहुत सारे customers नहीं से खड़ी दे थे, तो Redmi Note 5 Pro जब launch हुआ था, इसका price था 15000 रुपे, लेकिन अभी आपको यह phone 11000 रुपे में मिल जाएगा, 4000 रुपे का off मिल रहे है, 4GB, 64GB variant का बात कर रहा हूँ मैं, कोई भी color खड़ी दूगे तो आपको यही price के अंदर हो मिल जाएगा, तो आप अगर चाहती हो Redmi Note 5 4 को खड़ी दना, आपका budget अगर 11000 रुपे के अंदर है, तो आप खड़ी सकते हो, आ आप बहुत ज़्यदा फाइदे मिल होगे, आप अगर अपने budget को और थोड़ा सा खीश सकते हो, तो आपको एक बहुत अट्राक्टिव फोन मिलेगा, Realme 2 Pro, जिसके अंदर आपको water drop notch display देखने को मिलेगा, Snapdragon 660 Pro से देखने को मिलेगा, जो लाँच होआ था, इसका कीमत था 15 लेकिन अभी आपको यह 13,000 रुपे में मिल जाएगा, Realme 2 Pro जब लाँच होआ था, तो भी यह बहुत सारे customer ने खड़ी दे थे, क्योंकि इसमें पहली बार के लिए इतने कम दाम पे, इस phone पे water drop notch display दिस्पले दिया गया था, इसका design पे काफी अच्छा है, मेरा भाया कर लेता हूँ, हाथ में बहुत premium सा feel आता है, तो आप इसको खड़ी सकती हो, आप भी बहुत ज़्यदा फायदे में होगे, और दोस्तों आप पर कर थोड़ा सा और budget को increase कर सकती हो, तो Xiaomi के तरफ से आने वाला Poco F1 phone को आप खड़ी सकती हो, जिसमें आपको 6GB RAM मिल जाता है, 64GB का storage मिल जाता है, इसमें Snapdragon 845 का processor लगा हुआ है, जो की बहुत जादा पार भूले, OnePlus 6 में आपको ये processor देखने को मिलता है, Poco F1 का camera भी बहुत अच्छा है, यह मैं नहीं बोल रहा हूँ, बहुत सारे बड़े-बड़े YouTuber ने बोला है, तो आप लोग Poco F1 को खड़ी सकती हो 20,000 के अंदर Snapdragon 845 मिलना पॉसिबल नहीं था, लेकिन इस चीज़ को पॉसिबल करके दिखाया है Xiaomi ने, Poco F1 फोन अगपगर खड़ी दोगे, तो आप लोग कभी भी regret नहीं खड़ोगे, जोस्तों ये तो हो गए Flipkart के तरब से आने वाले smartphone offers, जब भी Flipkart कोई भी offer launch करता है न जो लोग कोई भी रिचार्ज नहीं किये Flipkart के तरब से, उन्हों के लिए special offer है ये, लेकिन अभी आपको कोई भी offer ये पार नहीं तीखेगा, सेम offer अभी Flipkart में चल रहा है, जो पहले चल रहा था, आप अगर 26 या फिर उससे ज्यादा कर रिचार्ज करोगे, तो आपको 25 कर पर डिसकाउंट मिलेगा, जो लोग कभी भी Flipkart से रिचार्ज नहीं किये है, debit card ये फिर credit card payment के लिए, तो इस ताइम नो recharge offers from Flipkart, उस्तो ये थे Amazon का Great Indian Sale और Flipkart का The Republic Day Sale का समप, मुझो में दे कि ये वीडियो आपको काफी दा पसंद आया होगा, वीडियो में जितने भी offers औ आपको दियो, आपको काफी दा पसंद आया होगा, तो प्लीज आड़ इस वीडियो का अब तरफ से एक लाइक करते हैं, आपने सभी दोस्तों के साथ सेयल करते हैं, तकि सब को इस वीडियो में बताए हुए offer के बारे में पतले जाए, सब लोग को इन offers को यूज करके और बहुत पैसे बचाने का मुखा मिल जाए, आड़ इस वीडियो में तरफ में लगले वीडियो में तब तक के लिए कुछ लिएगा,